तुम्हारा disappointment पढ़ाई को लेके विल्कुल भी negative sign नहीं है मेरे opinion में तो ये अभी September के महीने में best sign हो सकता है क्योंकि तुम वैसे भी नहीं पढ़ रहे थे अब जब तुम्हें disappointment फिल हो रही है this directly shows कि तुम अपनी पढ़ाई को लेके कही ना कही awareness में आये हो and धीरे धीरे जब ये disappointment ग्रो होगी तुम पढ़ाई करना start कर ही दोगे क्योंकि अब 6 महीने बचे हैं almost हम मान रहे हैं 6 महीने तुम्हाई पास बचे हैं तो something is better than nothing अगर तुम वैसे भी नहीं पढ़ दे हो तो हालत तो डूबी हुई है अगर आज से ही कल से ही पढ़ना start कर दो तो कुछ better situation पे कुछ better जगा पे पहुची जाओगे अपने खुद के लिए बिलकुल किसी को भी proof करने के लिए नहीं तो यार इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कुछ ऐसे points की जो तुम्हें help करेंगे disappointment से bounce back करने में and सबसे पहली चीज जो आती है यहां पे यह है कि तुम cause ही identify कर लो जो तुम्हार disappointment का main cause है वह ही identify कर लो and मेरे accordingly most of us के case में यही चीज होगी कि तुम लोगों को लग रहा है कि मैं expectations meet नहीं कर बाँ रहा हूँ and again saying कि यह बहुत अच्छा sign क्यूंकि तुम्हें अपना potential realize होना start हो गया and जैसे तुम अपना potential realize करोगे तुम अपना caliber realize करोगे तुम भले half-year lease में कम marks लाओ भले pre-boss में कम marks लाओ तुम्हें पादा चल जाएगा कि मैं सिव इतने marks deserve नहीं करता हूँ and तुम करोगे फिर hard work जो तुम्हें एक अच्छी जगा पर definitely ले जाएगा and which will help you definitely अब इसके बाद आता है कि जो तुम्हारी learning opportunities है उनको थोड़ा साना upskill करो मतलब जो तुम्हारी skill set हो सकती as a 12th grader या जो तुम्हारी skill set हो सकती as an 11th grader उसको थोड़ा और upskill करो तुम लोग यही चीज समझ के करो कि जितनी भी पढ़ाई तुम करो या 10th तक तो subjects मानो ऐसे थे जो तुम्हें future में भी काम नहीं आए but 11th, 12th पे तो mostly subjects है यह तुम्हारे काम के ही है this will help you in future तो इनको theoretically तो पढ़ो ही पढ़ो बट उसी के साथ साथ तुम्हारी जो learning opportunities हो सकती है उसको भी advantage में लो और उनको भी highlight करते करते चलो next तुम लोग disappointment में आते हो तब जब तुम अपने लिए एक बहुत भड़ी expectation set कर देते हो एक बहुत huge mountain climb करने के लिए रख देते हो और तुम आदे तक भी नहीं पहुचते हो फिर तुम्हारा पूरा motivation गिर जाता है फिर तुम्हारी पूरी morale गिर जाती है मैं regular videos में तुम्ही यही बोल रही हूँ कि 1% growth पर ही focus करो वो इनफ यह भी अगर तुम्हें आदत ही नहीं है पढ़ने की तुम 1% growth से ही start करोगे then definitely तुम किसी point पर पहुचोगे जा overall growth तुम्हें एक बड़ा amount में देखेगी और वही चीज आजाती है कि जो तुम्हारी expectations तुम खुद से रख रहे हो at this point should be realistic मतलब अपने potential के हिसाब से अपने caliber के हिसाब से ही अपनी expectations रखो ऐसे मत करो कि एक दिन में ये पूरा chapter कर लूगा एक हफते में पूरी business studies निपटा लूगा possibly नहीं है यार जब धीरे धीरे start करोगे थोड़ी logical expectations खुद से रखोगे तो क्यों तुम्हारी disappointment create होगी यार क्यों तुम्हारी expectations crush down होगी होगी नहीं अपने आपको समझ के अपनी पढ़ाई के targets तब ही set करो and last आ जाता है कि तुम्हारी जितनी भी progress है उसको monitor करो अपने आपको appreciate करते चलो तब ही जाके एक successful point पर पहुचोगे syllabus को लिखे जब तक तुम खुद को value नहीं करोगे खुद के बारे में confident नहीं feel करोगे अपनी progress को monitor नहीं करोगे तुम्हारा confidence built हो गा ही नहीं and again तुम disappointment में ही रहोगे तो यार ये मेरे point of view थे अगर तुम्हें कुछ कहना है so comment box पर लिखो interact करते है वीडियो साथ ही रहेंगी तब तक के लिए stay tuned